Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Bademiyanchotemiya वर्सेस Dunki की, यानी कि दोस्तों 2023 दिसंबर क्रिसमस पे बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचने वाला है, इतना तो पक्का है। एक तरफ होंगे खिलाड़ी कुमार यानी कि Akshaykumar, उनका साथ देने के लिए है Tigershroff, मतलब कि दो बड़े एक्शन स्टार एक साथ एक फिल्म में, और दूसरी तरफ हैं किंग ऑफ रोमांस, बादशाह ऑफ बॉलीवुड, इमोशंस के सुल्तान यानी कि शाहरुख खान। भाई साहब मुकाबला होने वाला है कड़े का, एकदम कांटे की टक्कर होने वाली है। सबसे पहले हम बात करेंगे Bademiyanchotemiyan की। Bademiyanchotemiyan एक फ्रेश स्टोरी है, जैसा कि मेकर्स का कहना है, सिर्फ फिल्म का नाम यूज किया गया है हाइप क्रिएट करने के लिए। फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं अली अब्बास जफर, जो कि मास एंटरटेनिंग फिल्मों के लिए जाने जाते हैं, और प्रोड्यूस कर रहे हैं वासु भगनानी यानी कि पूजा एंटरटेनमेंट। भाई साहब Akshaykumar और Tigershroff दोनों एक साथ एक फिल्म में है, तो ऐसा दावा किया जा रहा है मेकर्स का, का बिगेस्ट एक्शन एंटरटेनर होने वाली है ये साल 2023 की। पर यार Akshaykumar हैं, उनकी फैन फॉलोइंग बहुत तकड़ी है, पर कई बार ऐसा लगता है कि उनकी सिलेक्शन ऑफ फिल्म्स बहुत ज़्यादा बेकार है। अभी आपने देखा कि बच्चन पांडे का क्या हुआ, और आजकल वैसे भी फिल्म से ज़्यादा तो यार थू थू पे ध्यान दे रहे हैं, मतलब कि विमल्स पे ध्यान दे रहे हैं। अब उनकी भी जुबान केसरी हो चुकी है, जो दुनिया को ज्ञान बांटते फिरते थे तंबाकू वंबाकू, आज वो खुद ही भाई साहब उसके ब्रांड एम्बेसडर बन चुके हैं। तो मुझे कहीं ना कहीं डाउट होता है Bademiyanchotemiyan का भाई साहब पैकेज बढ़िया होगा पर अंदर स्टोरी खोखली होगी, क्योंकि यार उसमें Tigershroff है, Tigershroff सिर्फ उछल कूद अच्छी करते हैं, एक्टिंग तो यार उनको आती नहीं है, फ्लैट फेस ही है उनका, हमेशा एक ही तरह की उनकी एक्टिंग होती है, डायलॉग डिलीवरी में कोई दम नहीं होता। तो देखते हैं क्या होगा। अब बात करते हैं Dunki की, यानी कि शाहरुख खान एक ऐसा नाम है जहां तक पहुंचने में लोगों को सात जन्म भी कम पड़ जाएंगे। अपने दम पर उन्होंने अपना नाम बनाया है। वैसे Akshaykumar ने भी अपने दम पर अपना नाम बनाया है, पर हम यहां पर बात कर रहे हैं अभी Dunki की, मतलब कि Shahrukh Khan plus Hirani is equal to sure sure blockbuster. Hirani साहब इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं, he is the one of the best story teller in our Indian film industry. उनका एक अपना अंदाज है, हंसते हंसाते वो यार समाज को बहुत कुछ सिखा जाते हैं। 200-300 करोड़ करोड़ वाले क्लब में जाना उनके लिए कोई मुश्किल बात नहीं है। वैसे वो नंबर्स में बिलीव नहीं करते यार, उनकी फिल्म अपने आप में ही एक लेजेंड होती है, मतलब कि पीके ले लो, थ्री इडियट ले लो, लगे रहो मुन्ना भाई, मुन्ना भाई एमबीबीएस। वैसे तो यार पहले मुन्ना भाई एमबीबीएस के लिए भी शाहरुख खान साहब को अप्रोच किया गया था, पर उस समय उनके पास वक्त नहीं था। इस बात को 20 साल हो चुके हैं। तो मतलब कि हिरानी सर सबसे पहले शाहरुख खान साहब के साथ ही काम करना चाहते थे और वो 20 साल बाद उनका सपना सच होने जा रहा है। तो अब हम कह सकते हैं Dunki एक श्योर श्योर ब्लॉकबस्टर होगी, मतलब कि दो ग्रेट टैलेंट मिलकर एक ग्रेट कंटेंट डिलीवर करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। मुझे पर्सनली फील हो रहा है कि Dunki कहीं ना कहीं Bademiyanchotemiyan से आगे निकल जाएगी, क्योंकि उधर Rajuhirani और शाहरुख खान की जो जुगलबंदी है वो कमाल की होने वाली है। भाई मुझे पर्सनली Dunki कहीं ना कहीं आगे जाती हुई नजर लग आ रही है। आपको क्या लगता है, Bademiyanchotemiyan आगे जाएगी या फिर Dunki शाहरुख खान जीतेंगे या फिर Akshaykumar? आप कमेंट करके बता सकते हैं। बस वीडियो में इतना ही। वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और बेल आइकन को हिट करो ताकि आपको और भी ऐसे ही वीडियोस मिलते रहें। Thanks for watching.